नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं BSNL कंपनी के बारे में बताऊंगा। BSNL यानी Bharat Sanchar Nigam Limited, भारत के अंदर एकमात्र सरकारी टेलीकॉम कंपनी अभी तक अपने 4G services को लॉन्च नहीं किया है। लेकिन BSNL 4G और 5G launch के ऊपर हमारे पास आ चुका है काफ़ी बड़ा अपडेट, जो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो अगर आप एक BSNL के ग्राहक है और 4G के बारे में इंतजार कर रहे हैं तो ये वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। देखिए, BSNL 4G launch जो है वो 2020 साल के अंदर ही लॉन्च होना चाहिए था, लेकिन तब के टाइम के अंदर जो टेंडर मिला था वो दो फॉरेन कंपनीज को मिला था, एक था नोकिया और सेकंड था ZTE। Nokia company को तो बाहर कर, कर दिया गया, लेकिन ZTE company को बाहर करने के पीछे मेन जो कारण था वो था ZTE एक चाइनीज कंपनी है और भारत के अंदर जो सरकारी टेलीकॉम कंपनी है वो किसी भी चाइनीज ब्रांड के साथ या चाइनीज वेंडर के साथ अपने पार्टनरशिप को नहीं करना चाहते। हालांकि अभी तक BSNL जो अपने सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा है 2G और 3G के ऊपर, वो तो सारे जो कोलाबोरेशन यहाँ पर हुआ था वो चाइनीज ब्रांड के साथ ही हुआ था, हुआ है और ZTE के साथ। लेकिन इसके बाद जो भी टेक्नोलॉजी यहाँ पर इवॉल्व किया जा रहा है वो मेड इन इंडिया किया जा रहा है, यानी जो इक्विपमेंट्स कह लो, सॉफ्टवेयर कह लो, वो भारत के अंदर जो इंडियन कंपनीज है वो यहाँ पर करने वाले हैं। BSNL कंपनी को टोटल तीन बार रिवाइवल पैकेज दिया गया। 2019 साल के अंदर 69,000 करोड़ रुपए, 2022 साल के अंदर एक लाख चौंसठ हजार करोड़ रुपए और 2023 साल के अंदर 89,000 करोड़ रुपए। BSNL को तीन बार रिवाइवल पैकेज मिला, जहां पर 2023 के अंदर जो रिवाइवल पैकेज मिला वो डायरेक्टली तो पैसा नहीं दिया गया है, वो मेनली 89,000 करोड़ रुपए का जो स्पेक्ट्रम है वो मेनली BSNL को एलोकेट किया गया है, जिसके अंदर नॉर्मल 5G spectrum और 4G spectrum included था। तो वैसे एक टाइम के अंदर अगर मैं पूरे रोड मैप की बात करता हूं तो BSNL के लिए TCS यानी Tata consultancy services as a system integrator काम कर रहा है, जहां पर BSNL के लिए जो इक्विपमेंट्स बनाएंगे वो बनाएंगे Tejas Network. जो Tejas Network है वो एक equipment मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो टाटा का ही एक सब्सिडरी ब्रांड है, यानी TCS मिडिलमैन रहेंगे, Tejas Network equipment बनाएंगे। सिर्फ TCS ही नहीं और कुछ कंपनी है जैसे आईटीआई है, सी डॉट है, ये सारे कंपनी मिलकर मेनली सिस्टम इंटीग्रेटर का काम करेंगे, लेकिन जो equipment मैन्युफैक्चरिंग करेंगे वो करेंगे Tejas Network. कुछ महीने पहले मेनली TCS कंपनी को ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का अपफ्रंट पेमेंट किया गया था BSNL कंपनी की तरफ से, ताकि जो इक्विपमेंट्स है उसका ऑर्डर यहाँ पर दे पाए। उसी के साथ अगर मैं आईटीआई की बात करता हूँ तो उन्हें चार हज़ार करोड़ रुपए का पेमेंट कर दिया गया था, क्योंकि आईटीआई कंपनी को पूरे भारत के जो भी BSNL अपने 4G services को स्टार्ट करेंगे उसका 20% राइट्स अभी आईटीआई के पास है और 80% में TCS लॉन्च करेंगे। लेकिन ये दो कंपनी अलग होने के बावजूद जो इक्विपमेंट्स यहाँ पर मैन्युफैक्चर करेंगे वो Tejas Network ही यहाँ पर करेंगे। इससे पहले TCS कंपनी की तरफ से Tejas Network को 7,492 करोड़ रुपए दिया गया था पिछले महीने।
जिसके अंदर मेनली जो 4G और 5G रैन यानी रेडियो एक्सेस नेटवर्क है उसका ऑर्डर यहाँ पर किया गया था। और यहाँ पर बताया गया था कि सितंबर महीने से ही मेनली ये जो रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि सितंबर महीने से ही Tejas Networks अपने जो रेडियो एक्सेस नेटवर्क है उसका सप्लाई देना स्टार्ट कर देंगे और हर दिन मेनली 300 मोबाइल टावर्स को यहाँ पर 4G पर अपग्रेड किया जाएगा। तो अभी सितंबर महीना तो चल रहा है, तो सितंबर महीना चलने के साथ साथ मेनली BSNL 4G का जो ऑफिशियल लॉन्च है वो काफ़ी जल्दी यहाँ पर होने वाला है। और कल TCS कंपनी की तरफ से Tejas Networks को फिर से साढ़े सात सौ करोड़ रुपए यहाँ पर दिया गया है radio access network equipments manufacturing करने के लिए। यानी जो पेमेंट है वो TCS कंपनी की तरफ से Tejas Networks को बार बार किया जा रहा है ताकि मेनली वो अपने जो मैन्युफैक्चरिंग है उसे और भी ज़्यादा जोर यहाँ पर दे पाए। उसी के साथ साथ ये मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है वो जल्दी से जल्दी यहाँ पर स्टार्ट हो जाए। अगर BSNL सितंबर महीने से ही अपने 4G और 5G सर्विस को लॉन्च करना स्टार्ट कर दे तो ये BSNL कंपनी के लिए काफ़ी बड़ा स्टेप होने वाला है। पिछले कुछ महीनों के अंदर हमें ये देखने के लिए मिला कि BSNL कंटिन्यूअसली अपने से सब्सक्राइबर्स लॉस करते हुए जा रहा है। आज के डेट के अंदर BSNL का टोटल मार्केट शेयर 8.88% है। अभी BSNL का ये टारगेट है कि 2025 फाइनेंशियल ईयर तक ये जो मार्केट शेयर है ये 20% तक लेकर जाया जाए। देखिए, वोडाफोन आइडिया का फाइनेंशियल कंडीशन तो काफ़ी ज़्यादा खराब है और VI कंपनी को जो भी कंपनी छोड़कर जा रहे हैं वो जियो और एयरटेल के ऊपर शिफ्ट हो रहा है। लेकिन BSNL अगर अपने 4G और 5G सर्विस को लेकर भारत के मार्केट के अंदर आए तो BSNL का ये कहना है जियो एयरटेल के पास से तो बहुत सारे सब्सक्राइबर्स, उसी के साथ साथ जो वोडाफोन आइडिया कंपनी है उनके पास से भी एक huge amount of subscriber BSNL के ऊपर पोर्ट आउट करेंगे, क्योंकि BSNL का जो भरोसा है वो अभी भी लोगों के अंदर है। लोग BSNL के सर्विसेज जो है वो यूज यहाँ पर करना चाहते हैं, लेकिन लैक ऑफ 4G और 5G की वजह से लोग BSNL के साथ नहीं जुड़ना चाहते हैं। अगर मैं प्लान्स की बात करता हूँ या प्राइसिंग की बात करता हूँ वो भी BSNL के अंदर काफ़ी कम है as compare to other company. तो लोग, बहुत सारे लोग सेकेंडरी सिम कार्ड रखना पसंद करते हैं और आज के डेट के अंदर मैक्सिमम जो BSNL के ग्राहक है वो mainly as a secondary SIM card use कर रहे हैं। तो ये हमें किस तरीके से पता चल पाया? देखिए, एक रिपोर्ट होते हैं जो है वीएलआर रिपोर्ट। तो ये जो वीएलआर रिपोर्ट है इसकी मदद से ही एक्टिव सब्सक्राइबर के बारे में हमें पता चल पाते हैं। अभी BSNL के अंदर जो वीएलआर परसेंटेज है वो है सिर्फ 52%, यानी 100 लोग अगर BSNL के सिम कार्ड को यूज करते हैं तो रेगुलर बेसिस सिर्फ 52 ऐसे लोग हैं जो मेनली BSNL के सिम कार्ड के ऊपर रिचार्ज करते हैं, जहां पर एयरटेल का ये अमाउंट जो वो 99% से भी ज़्यादा है। यानी एयरटेल कंपनी का मैक्सिमम जो ग्राहक है वो एयरटेल की सिम कार्ड को as a primary SIM card use करते हैं। जियो के अंदर भी ऑलमोस्ट 93% है, तो जियो का भी SIM card as a primary SIM card use किया जाता है। लेकिन BSNL का जो वीएलआर परसेंट है वो सिर्फ 52% है, यानी मैक्सिमम लोग BSNL के सिम कार्ड को as a secondary SIM card he use करते हैं। तो ये जो वीएलआर परसेंट है इसे काफ़ी ज़्यादा बढ़ाना होगा BSNL कंपनी को, तो जाकर BSNL एक अच्छे खासे प्रॉफिटेबल कंपनी बन सकते हैं। और ये तभी पॉसिबल हो पाएंगे जब BSNL अपने 4G और 5G सर्विस को यहाँ पर लॉन्च कर पाएंगे। टेलीकॉम मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी की तरफ से कहा गया है कि BSNL मेनली हर दिन 300 मोबाइल टावर्स को अपग्रेड करेंगे। अगर इस गति से आगे बढ़ता रहा तो पूरे भारत BSNL 4G से कवर होने के लिए 18 से 24 महीने का टाइम लगेंगे। मतलब 2025 साल के अंदर पूरे भारत BSNL 4G से कवर हो जाएंगे। और एक ऐसा टेक्नोलॉजी को यहाँ पर डेवलप किया गया है जहाँ पर सिर्फ एक सॉफ्टवेयर अपडेट की मदद से एग्जिस्टिंग 4G service को ही 5G पर अपग्रेड किया जा सकता है। तो 5G के लिए अलग से कोई इक्विपमेंट्स डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है। TCS कुछ इस तरीके का टेक्नोलॉजी यहाँ पर डेवलप किया है जहाँ पर सिर्फ एक सॉफ्टवेयर अपडेट लगेंगे जिसके अंदर एग्जिस्टिंग 4G को 5G पर अपडेट किया जाएगा। तो ये टेक्नोलॉजी भी काफ़ी ज़्यादा एडवांस होने वाला है। तो ओवरऑल BSNL कंपनी की अगर मैं बात करता हूँ तो अभी के टाइम के अंदर तो उतना अच्छा पोजीशन के अंदर नहीं है, लेकिन जिस तरीके का अपडेट अभी हमारे पास निकल के आए हैं, जिस तरीके का पेमेंट अभी TCS कंपनी की तरफ से Tejas Networks को किया जा रहा है, उसे बिल्कुल साफ है कि BSNL 4G service काफ़ी जल्दी ऑफिशियली लॉन्च होने वाला है। आप कितना ज़्यादा एक्साइटेड है BSNL 4G service launch के ऊपर, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए। यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।